दुनिया जितनी खुबसूरत दिखती है उतनी रोचक भी है जिनके बारे में आप शायद ही जानते होंगे दुनिया में ऐसे कई फैक्ट्स हैं जो आपको सोचने पर मजबूर कर देंगे कि आखिर पहले कभी हमने इस बारे में क्यों नहीं सोचा ऐसे ही फैक्ट्स लेकर हम आपके लिए आते हैं हमारे खास प्रोग्राम फैक्ट्स में तो चलिए शुरू करते हैं आज के रोचक फैक्स का सलसिला इंटरमेट के जमाने में इससे खूब देखा होगा लेकिन क्या आपने ये अंदाजा लगाया है कि आखिर हज़ार के लिए के क्यों लिखा जाता है दरसल कई पच्छमी देशों में रोमन संस्क्रती से काफी प्रभाव पड़ा हजार के लिए के अक्षर का प्रयोग भी रोमन संस्क्रती से ही आता है ग्रीक में चिलियोई का मतलब होता है हजार वहीं से ये शब्द आया, इसके अलावा बाइबल में भी केश शब्द का इस्तमाल किया गया है फ्रांसीसी लोगों ने ग्रीक शब्द चिला कोई कोई ही छोटा करके किलो कर दिया इसके बाद किलोमीटर, किलोग्राम इन सभी कानुमा लगा जाने लगा क्योंकि किलो ग्राम में एक हजार ग्राम होता है ऐसे बेहजार का साइन के बन गया हमारे दिमाग और हमारी शरीर पर हमारी क्लियों का काफी असर पड़ता है दिमाग हमारी शरीर के बाकी हिस्सों से जादा गर्म भी होता है हलाकि महिलाओं का दिमाग पुरशो के तुलना में भी ज़्यादा गर्म होता है जो लगभग 105 डिग्री फॉरे नाइट से भी ज़्यादा हो जाता है ये अंतर सबसे ज़्यादा पीरियट के कारण होता है क्योंकि ज़्यारतर महिलाओं को उनके चौकर के बाद ही पुर्ति के बिना मारश्वरी का एक मात्रो हिस्सा कॉर्णिया है जो हवा से ऑक्सीजन प्राप्त कर सकता है इसलिए महिलाओं का दिमाग उस्यादा गरब रहता है आप सभी ने इंद्र धनुष तो कई बार देखा होगा सभी को ये पता होगा कि इंद्र धनुष में सातरंग होते हैं लेकिन क्या आपने कभी रात में रेंबो देखा है या फिर सुना है तो आज हमाँ आपको उसके बारे में बताने जा रहे हैं रात में दिखने वाले इंद्र धनुष को मून वो कहा जाता है ये एक ऑप्टिकल घटना होते हैं जो हवा में पानी की बूंदों के माध्यम से चंद्रमा से अपवर्तित प्रकाश को कारट दिखाए देती है ये अंद्र धनुष मूनिमा की चांद के साथ काफी ज़्यादा सुन्दर दिखता है हम यह मानते हैं कि पानी से भरी समंदर के दूसरे शोर का शायद पता ना चल सके लेकिन इसका कम से कम एक किनारा जरूर होता है कई समंदर तो चारुतरा से जमीन से घिरे होते हैं जैसे कि भूमज सागर और काला सागर कभी कभी ऐसा भी होता है कि सागर कहां महा सागर में मिल जाते हैं पता ही नहीं चलता लेकिन ऐसे में दीपो की माला को जोड कर देखा जाये तो इसकी जानकारी भी लगाई जा सकती है लेकिन एक ऐसा समुंदर है जिसके किनारे पर कोई जमीन नहीं होती है और ये है सारगासो सागर ये अटलांटिक सागर के पश्च्री में है और तर अंटलांटिक वे एक तरफ को मूर्ती लहरे इसकी सीमा बनाती है स्कूलों में हमने यही सिखा है कि भुकम की तेवरता को रियक्टर स्केल पर मापा जाता है लेकिन असल बात तो ये है कि पूरी तरीके से सठीक जानकारी नहीं देता 1930 में भुगर्ब विशिश अगिल च्वास रियक्टर और बोन और गुटबन ने केवल कैलिफोनिया में भुकम के कारण पैदा होने वाली उर्जवाम आपने के लिए से बनाया था ये मुश्किल नाम होने के कारण इसे रियक्टर स्केल के रूप में लिखा जाता है तो अगली बार अगर कोई आप से रियक्टर स्केल पर आठ तीम रता के भुकम के बारे में बात कही है तो समझ लीजगा किसका मतलब सिस्मोलोजिकल स्केल से है तो ये थे आज के कुछ खास फैक्ट्स ऐसे ही और खास फैक्ट्स लेकर हम फिर हाजर होंगे तब तक के लिए देखते रहें सी निउस भारत नमस्कार